हाँ तो दोस्तों एक और नई वीडियो लेकर आचुका हूँ मैं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल ट्रिकी मैंड पर तो गाईज आज इस वीडियो में आप लोग को एक ऐसी फिल्ड के बारे में बताने वाला हूँ जो के आने वाले टाइम में बहुत ज़्यदा एमर्जिंग और हाई पेंग है इस फिल्ड में आप अपना करियर कैसे बना सकते हो कैसे स्टार्ट कर सकते हो कैसे आपको जौब मिलेगी ये मैं आप लोग को बताने वाला हूँ मैं बात कर रहा हूँ डाइटा साइंस के फिल्ड के बारे में डाइटा साइंस एक ऐसा फिल्ड करियर ऑप्शिन है आप लोग के लिए जो के आने वाले 2 साल में करीब 11 million प्रज़ जोब्स अवेलबल होने वाली है इस फिल्ड में तो अगर आप लोग data science के बारे में सीख लेते हो तो आने वाले time को आप लोग अपने future को recession proof भी बना सकते हो इस video में हम लोग एक course के बारे में बताने बात करेंगे जिसमें आप लोग को industry ready micro internships भी मिलती है projects भी मिलती है और ऐसी learning मिलती है जो कि top employees आप लोग को provide करते हैं तो सब कुछ मैं आपको detail में बताऊंगा सबसे पहले हम लोग ये बात करते हैं कि देखो यार अगर आप लोग data science के बारे में सीखना चाहते हो तो कौन-कौन सीख सकता है पहले तो ये question mind में आता है तो देखो data science के बारे में कोई भी सीख सकता है any stream, any branch student join कर सकता है data science के field को अगर आप लोग interested हो तो आप लोग join कर सकते हो data science एक ऐसा career option आप लोगों के लिए है तो आज इस video में जिस course के बारे में आप लोगों को बदाऊंगा उसको basically अगर आप working professionals हो तो part time में भी join कर सकते हो और आपको पता है इस course को करके आप 180% तक का salary hike ले सकते हो जैसे आशुतोर्ष जो के एक system engineer थे उन्होंगे data science के field में अपना career switch किया 180% salary hike के साथ इसलिए मैं कहा रहा था आप लोग अपनी job के साथ भी this course को कर सकते हो अगर हम बात करें कि सीख कहां से सकते हो कहां से आप लोग data science के बारे में सीख सकते हो तो well market की बात करें तो देखो बहुत सारे online courses market में available है बट आपको check करना होगा कि industry aligned course कोन सा है जहां पर आप लोग को outcome based learning मिल पाए प्लस आपको यह सा professional certification कर पाओ जिससे आपके resume की भी value बढ़े और आप लोग कुछ skills भी build कर पाओ जिसमें आपको projects भी मिलें कुछ internship करने का भी मोका मिले क्योंकि जब तक आप अपने resume में यह सारी चीज़े mention नहीं करोगे तो एक अच्छी data science की job लेना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है अगर हम बात करें कि बोचारे लोग कहेंगे कि बिया online अगर हम बात करें तो youtube पे बहुत सारे free courses और resources available है data science related बहुत सारे courses मिलते हैं तो क्यों ना वही कर लिए जाएं तो वैल देखो इसमें कोई दिक्कत नहीं है आप वो courses कर सकते हो वो अच्छे courses भी होती है ऐसी बात नहीं बट कुछ चीज़े उन free courses में missing होती है सबसे important चीज़ एक जो miss होती है ऐसे free courses में आपको personal guidance नहीं मिल पाती one-on-one guidance नहीं मिल पाती सीख तो लोग है आप online courses के थुरू बट अगर आपको कोई doubt आता है आपके mind में कोई question आता है तो वो आप पूछोगे किस से ये सबसे major disadvantage मुझे लगती है जो free courses के होती है दूसरी चीज़ अगर हम बात करें दूसरी चीज़ होती है structure देखो online courses हमें पता नहीं चलता कि कितने करने चाहिए कितने tools के बारे में सीखना चाहिए कितनी technologies के बारे में सीखना चाहिए कितना time किस चीज़ को देना चाहिए ये हमें पता नहीं चलता online courses में ये थोड़ी सी disadvantage होती है जो free courses होते हैं तो हम लोग एक professional course की तरफ भी जा सकते हैं अगर मैं बात करूँ आप लोग को best data science का professional course कौन सी company provide कर रही है तो हम लोग आज इस वीडियो में एक course देख लेते हैं इस चार्टप में आप लोग को premium online courses और placement, assistance, placement वगरा भी provide की जाती है यहाँ पर इनकी दरफ से ये course अभी आप लोग के start किया गया है जहाँ पर आप लोग को एक data scientist बनाने में complete आप लोग के help की जाएगी ऐसी industry ready skills आप लोग को इनके इस course में सिखाए जाएगी अगर सबसे major benefit देखें तो अगर हम curriculum देखें इनके course का तो सबसे पहले देखो इनके curriculum जो है industry के top 85 professionals ने design किया है जो कि खुद अच्छी company में job कर चुके है यहाँ पर इनके जो curriculum उसमें आपको Excel, Python programming, Power BI, इसके अलावा SQL यह सब कुछ सिखाया जाएगा और इन skills को अगर आप लोग एक बार सीख लेते हो तो in future एक अच्छी company में आपको job मिल जाती है दूसरा यहाँ पर इस course में जो आप लोग को mentors मिलने वाले हैं जो कि आपकी help करने वाले नई skills सिखने में वो खुद top companies में job कर चुके हैं ऐसी लोग आप लोग को सिखाएंगे जो Amazon, Microsoft जैसी company में job कर चुके हैं इस field में उन्हीं लोगों से आपको सीखने का मौका मिल रहा है बागी जब आप projects करोगे तो आपके projects में भी यही लोग आप लोग help भी करेंगे तो आप लोग एक बार सोच के देखिए कि अगर आप लोग directly आप लोग को कोई Microsoft में job कर रहा है वो यह चीज़ सिखा देता है तो अच्छी बात है आप लोग का ऐसी company में job link मिलने के chances आप लोग के बढ़ जाते हैं यहाँ पर एक चीज़ हो रहा है आप लोग को इनके courses में hands-on experience भी मिलता है यहाँ पर हम बात करें hands-on experience के बारे में तो देखो एक example के थुरू मैं आपको बताता हूँ अगर आप लोग cricket के बारे में rules rules सीख लेते हो तो इसका मतलब यह तो नहीं है आप cricket के बारे में जान लोगे तभी आप लोग industry ready हो पाओगे यहाँ पर इनके course में आप लोग को placement की preparation भी कराई जाती है जो कि समसे important step है दोगो online courses तो बहुत सारे मिल जाएंगे बट जब तक आप लोग की job नहीं लगेगी तो ऐसे courses करने का फायदा नहीं है बट यहाँ पर एक अच्छी तीज है कि आप लोग को यहाँ पर जो इनके industry tie-ups है 2000 प्लस companies के साथ tie-up है टॉप companies के साथ जो कि आप लोग को job भी provide करते है तो यह आपकी placement assistance भी आप लोग को इस course में provide करेंगे जिससे आप लोग को job लेने में help मिल जाएगी बागी अगर आप लोग यह top projects पर काम करोगे इनके courses में देख लेते हैं यह कुछ live projects देख सकते हो marketing से related, healthcare से related, construction से related इस type के projects पर आप लोग काम करोगे इसके अलावा एक और major benefit आप लोग यहाँ पर virtual work experience लोगे यहाँ पर micro internships आप लोग को इनके course में provide करी जाएगी top companies जैसे Tata, KPMG, Accenture जैसी companies से आप लोग इस type की यह जो virtual internships हैं वो भी आप लोग को इनके course में provide के जाते हैं जिससे आपका resume और ज्यादा अच्छा हो पाता है तो इस तरीके से आप लोग को यह course provide किया जा रहा है तो देखो अगर आप लोग interested हो अगर आप लोग को data science के field में ही career बनाना है एक professional certification करना चाहते हो आप लोग तो आप लोग Newton School को check out कर सकते हो जिसका link में आपको video description box में दे दूँगा इनकी website पर जाके आप लोग register कर लीजेगा registration करने का फायदा यह है कि एक तो इनके counselor से आपको connect करा दिया जाएगा और जो भी इस course के नए बैची start होने वाले हैं वो आपको guide कर देंगे इस course के क्या fees रहने वाले हैं वो आपको guide कर देंगे और भी जो भी इनके EMIs option हैं जो भी इनके course को करने के लिए requirements हैं सब कुछ आप लोगो guidance मिल जाएगी इनके registration अगर आप कर लोगे तो इसका link में आपको description box में दे दूँगा वहां से आप लोग चेक आउट कर लीजिएगा इस video में गयाई बस इतना ही thank you for watching